नमस्कार, राम राम साई, काई हालचाल है जीवड़ा थाका। आशा करूं कि सगला मारा पढ़ाई का शौकीन जीवड़ा बढ़िया है, मजे में है। और मारा हालचाल तो पूछो ही मती है। अभी थोड़ा जुकाम है, बुखार है, हाथ पैरों में दर्द हो रहा है, तो थोड़ी समस्या चल रही है, लेकिन हम लगातार क्लास को मिस नहीं कर रहे हैं। अपनी है जो युद्ध है, जो खुद से जो संघर्ष है वो हमारा जारी है। बीमारी सो बीमारी को तो मार भगाना है रे, चिंता नहीं करनी है। चलो आज हम दूसरा पार्ट करेंगे इस क्लास में, पशु परिचर भर्ती का बी पार्ट, पशुपालन विभाग से संबंधित जितने भी सवाल है पशुपालन से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी करेंगे जो 45 नंबर के आएंगे आएंगे। तो अब सभी साथी जुड़ जाएं। पहला सवाल आपके सामने आ चुका है कि नेशनल हाईवे स्टॉक मिशन का उद्देश्य क्या है। पहला ऑप्शन दे रखा है कि पशु को पशु को दान और चारे की उपलब्धता बढ़ाना। नेशनल हाईवे स्टॉक मिशन है, इसका उद्देश्य क्या है? पशु को दाने, पशु को दान और चारे की उपलब्धता बढ़ाना, धान और चारे की उपलब्धता को बढ़ाना, उपलब्धता और मांग के बीच अंतर को कम कर देना, रोग को नियंत्रण करना या उपरोक्त सभी। जल्दी से कमेंट कर दो, जिस भी मेरे विद्वान साथी को उत्तर आ रहा है जल्दी से कमेंट करें। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरे जीवड़े? बिल्कुल डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी। अगला सवाल आपके सामने आ चुका है, जल्दी से कमेंट करें जिस भी विद्वान साथी को आंसर आ रहा है। चलो बताओ देखानी, राज सरस सुरक्षा कवच, राज सरस सुरक्षा कवच बीमा योजना के आदित्य चरण में प्रति सदस्य वार्षिक प्रीमियम कितना है? तेईस रुपए, बत्तीस, तिरपन पॉइंट पचास या तैयलीस पॉइंट पच्चीस रुपए। राज सरस सुरक्षा कवच बीमा योजना में दूसरे चरण में प्रति सदस्य वार्षिक प्रीमियम कितना है? तिरपन पॉइंट पचास रुपए, साढ़े तिरपन रुपए हैं, तो सी उत्तर अपना करेक्ट हो जाएगा। अगला है कि राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड के घटक है विपणन, परियोजना प्रबंधन, अधिगम प्रशिक्षण और क्षमता निर्माण, विपणन अवसंरचना के लिए समर्थन या उपरोक्त सभी। राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड के घटक है। देखो डेयरी विकास बोर्ड के घटक हो जाएंगे विपणन, परियोजना प्रबंधन, अधिगम प्रशिक्षण और क्षमता निर्माण, विपणन अवसंरचना के समर्थन या उपरोक्त सभी। तो डी उत्तर अपना क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला सवाल क्या है कि डेयरी गाय का गर्भकाल कितने समय का होता है? गाय का गर्भकाल कितने समय का होता है, सवाल आपसे पूछा गया है। लगभग 50 दिन, 100 दिन, 250 या 280 दिन। कमेंट करो, कमेंट करो जल्दी से।
साथियों ये लगभग नौ साढ़े नौ महीने का रहता है तो 280 दिन हो जाएगा, है ना। तो डी उत्तर अपना राइट हो जाएगा, नौ दस महीने का है। डेयरी गाय का गर्भकाल 280 दिन का होता है। नेक्स्ट अगला सवाल है कि आय की दृष्टि से राजस्थान का सबसे बड़ा राज्य स्तरीय मेला कौन सा है? आमदनी की दृष्टि से, आय की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य स्तरीय मेला कौन सा है? महाशिवरात्रि पशु मेला, जसवंत पशु मेला, चंद्रभागा, बलदेव पशु मेला। बलदेव पशु मेला कहां पड़ता है? नागौर में। महाशिवरात्रि, जसवंत पशु मेला, चंद्रभागा ये झालावाड़ में हम पढ़ चुके हैं, झालरापाटन में। तो जसवंत पशु मेला है। कौन सा है भाई? जसवंत पशु मेला। बी आंसर अपना राइट हो जाएगा। पहले भी कर चुके हैं हम, जो मेले पढ़ चुके हैं उनमें। किस पशु के दूध में इंसुलिन की मात्रा ज्यादा होती है? इंसुलिन की मात्रा भैंस, गाय, ऊंटनी या बकरी? तो सबसे ज्यादा इंसुलिन की मात्रा होती है साथियों ऊंटनी के दूध में, ऊंटनी के दूध में होती है। बुनियादी पशुपालन सांख्यिकी 2020 के अनुसार भारत का पोल्ट्री मांस उत्पादन कितना रहा है? भारत का पोल्ट्री मांस उत्पादन कितना रहा है? 4.34 मिलियन टन। कितना रहा है मांस उत्पादन? 4.34 मिलियन टन रहा है भारत का। <coughs> बी आंसर अपना राइट हो जाएगा। अगला सवाल क्या है कि विपणन के प्रकार है B to B, B to C, A और बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। विपणन के प्रकार बिल्कुल ये ए और बी दोनों हो जाएगा, तो सी आंसर अपना करेक्ट है। वर्तमान राजस्थान में सबसे कम पशु घनत्व वाला जिला कौन सा है? डूंगरपुर, दौसा, करौली या जैसलमेर? सबसे कम पशु घनत्व पूछा गया है, ध्यान रख लेना, पशु घनत्व पूछा गया है। पशु घनत्व का मतलब क्या होता है? अरे प्रति एक किलोमीटर में कितने पशु रहते हैं? 10 रहते हैं, 20, 50, 100। तो ये आपका हो जाएगा जैसलमेर, क्योंकि यहाँ का क्षेत्रफल ज्यादा है, है ना, तो पशु भी अपने आप कम हो जाएंगे। सबसे ज्यादा डूंगरपुर का हो जाएगा। अगला सवाल आपके सामने है कि वर्ष 2012 की पशु गणना में सर्वाधिक गोवंश उदयपुर जिले में था, जबकि 2019 की पशु गणना में सर्वाधिक गोवंश कहां पर है? ये देखो अब मजा आएगा ना, अरे ऐसे सवाल आएंगे, ध्यान रख लेना। पशु गणना हुई थी 2012 में, ठीक है, उसके बाद में 2019 जो आंकड़े आए थे, ये पशु गणना आप याद जरूर कर लेना। इन दोनों को कंबाइंड करके सवाल पूछा जाएगा कि 2012 वाली में इतना था तो 2019 में कितना है, 2019 में इतना है तो 2012 में कितना था। वैसे हम एक क्लास लेकर आएंगे वही पशु गणना की, वो जरूरी है क्योंकि यहाँ से सवाल आपको दो चार सवाल देखने को मिल जाएंगे।
तो देखो 2012 में तो पशुगण सर्वाधिक गायें थी उदयपुर में गोवंश, और 2019 में सर्वाधिक गोवंश कहां पर है? बीकानेर, करौली, धौलपुर या अजमेर में। तो अभी कहां पर है? बीकानेर में। अगला सवाल है, गौशाला की स्थापना करते समय ध्यान रखने योग्य बातें हैं। अब आप पशु परिचर बन रहे हो तो आपको पता होना चाहिए भाई गौशाला को कैसे, किस प्रकार से बनाना है। निर्माण स्थल ऊंचा और समतल होना चाहिए, जगह पहली तो ऊंची होनी चाहिए और बिल्कुल समतल होनी चाहिए, उबड़ खाबड़ नहीं होनी चाहिए। पानी की बिल्कुल सुगम निकासी होनी चाहिए, ऐसा नहीं पानी इकट्ठा हो जाए बारिश में। परिवहन की वहां पर सुविधा पूरी होनी चाहिए, परिवहन उपलब्ध होना चाहिए, गाड़ी वाड़ी अंदर जानी चाहिए। उपरोक्त सभी व्यवस्था यहाँ पर होनी चाहिए। और भी बहुत सारी चीजें हैं, गौशाला आप बना रहे हो तो यहाँ पर देखो एक अच्छी सुविधा होनी चाहिए, पानी की है, चाहे चारा रखने की है, गंदगी वंदगी नहीं है, अदर गोबर रखने की अलग से व्यवस्था होनी चाहिए, गोबर कहाँ डालना है, है ना। इसके अलावा मेडिकल की सारी सुविधा जानवरों के लिए वहाँ पर गोवंश के लिए होना अनिवार्य है। ऐसा नहीं कि अंदर बिल्कुल खड्डा हो नीचे की तरफ, वहाँ पर सारा बारिश के समय पानी आकर एकत्रित हो जाए, जानवरों को परेशानी हो, तो ऐसा स्थान नहीं होना चाहिए। पानी बिल्कुल बाहर निकल जाना चाहिए, ऐसी व्यवस्था होनी चाहिए। और भी बहुत सारी चीजें हैं, जैसे वहाँ पर पर्याप्त रूप से हवा आनी चाहिए जानवरों के लिए, है ना। इसके अलावा सर्दियों में बचाव भी कैसे करना है वो भी व्यवस्था करनी है, बारिश में पानी से बचाव कैसे करना है, तो सारी चीजें होनी अनिवार्य है, सभी का ध्यान रखना चाहिए। एक लीटर दूध के निर्माण के लिए थन के माध्यम से आवश्यक रक्त की मात्रा होती है। एक लीटर दूध के निर्माण के लिए थन के माध्यम से आवश्यक रक्त की मात्रा होती है कितने लीटर? तो 800 से 900 लीटर। सी उत्तर अपना राइट हो जाएगा। बीमा कंपनियां पशु क्लेम कब खारिज कर देती है? पशु क्लेम कब खारिज कर देती है कंपनियां? पशु का टैग न होने पर। यदि पशु का टैग नहीं है उसे दिया हुआ तो बिल्कुल आपका क्लेम है वो खारिज हो जाएगा। बीमा लेने के 15 दिन के अंदर पशु की मृत्यु होने पर, 15 दिन में यदि मृत्यु हो गई, आज आपने बीमा करवाया और 15 दिन में पशु मर गया, तो वो आपका क्लेम मान्य नहीं होगा, है ना। पशु बेचकर झूठा क्लेम करने पर, आपने पशु ऐसे ही बेच दिया किसी को और बोल दिया कि पशु मर गया हमारा, तो, तो वो भी मान्य नहीं होगा, तो उपरोक्त सभी हो जाएगा। डी उत्तर अपना राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है कि रसोई के कचरे और जानवरों के मल का उपयोग करके काफी हद तक लाभ कमाया जा सकता है। रसोई का कचरा और जानवरों का मल होता है, उसका उपयोग करके आप क्या कर सकते हो? भूमिगत भंडारण टैंकों में उसको भंडार कर सकते हो, बायोगैस का उत्पादन आप कर सकते हैं, जैव उर्वरक के रूप में सीधा उपयोग कर सकते हैं या कृमि के रूप में।
तो देखो जो जानवरों का जो मल होता है साथियों, गोबर वगैरह होता है, तो उससे आप बायोगैस उत्पन्न कर सकते हो। कौन सी गैस? बायोगैस आप बना सकते हो। पशु खरीदते समय पशु विक्रेताओं द्वारा आ, की जाने वाली धोखाधड़ी में शामिल है। पशु बेचने वाले लोग जब पशु किसी को बेचते हैं तो क्या करते हैं? धोखाधड़ी। तो कौन इस प्रकार की धोखाधड़ी? खुर बनाना और रंगना। जो पशुओं के खुर होते हैं जिससे उनकी आयु वगैरह का पता चलता है, खुर से, सींग से, दांतों से, तो खुर को रंग देते हैं, कलर कर देते हैं उस पर। सींगू को छोटा और चिकना बना देते हैं, छोटा कर देते हैं, चिकना बना देते हैं। गर्भाशय या योनि भ्रंश वाली पशु बेच देते हैं। उपरोक्त सभी, तो ये सारे चीजें इसमें धोखाधड़ी में शामिल है। नेक्स्ट है कि प्लास्टिक के प्रयोग से पशु पर पड़ने वाले प्रभाव में शामिल है। प्लास्टिक का प्रयोग होता है तो पशुओं पर क्या असर पड़ता है प्लास्टिक का? पाचन क्रिया प्रभावित होती है, दूध उत्पादन गिरना, कमजोरी आना या उपरोक्त सभी। तो देखो उपरोक्त सभी हो जाएगा। प्लास्टिक पशु खाएगा, अरे प्लास्टिक की थैली वगैरह, तो कमजोरी आएगी, पशु बीमार हो जाएगा, कैंसर हो जाएगा, दूध उत्पादन कम हो जाएगा, पाचन क्रिया प्रभावित हो जाएगी उसकी। जो वर्मी कंपोस्टिंग से मेल खाता है, वर्मी कंपोस्टिंग से मेल खाता है केंचुआ। क्या हो जाएगा? केंचुआ। तो डी आंसर अपना राइट हो जाएगा, केंचुआ। सुमेलित नहीं है, इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं दिया हुआ है? बकरी का मांस को क्या बोलते हैं? चिवान। गाय का बीफ, सुअर का बफिन और भेड़ का मटन। तो कौन सा सुमेलित नहीं है? तो सी, सुअर बफिन आपका सी आंसर हो जाएगा, तो यहां पर गलत दे रखा है। उम्र बढ़ने के साथ खुरों की प्रवृत्ति हो जाती है। जानवरों के जो खुर होते हैं उम्र के साथ उनकी प्रवृत्ति, आकार, चमक दोनों या इनमें से कोई नहीं। उम्र बढ़ने के साथ में उनका आकार भी बढ़ जाएगा, चमक भी बढ़ जाएगी, तो ए और बी दोनों आपका क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। अगला है कि पशुओं के सींग पर छल्लों की संख्या देखकर पशु की उम्र ज्ञात करने का सूत्र क्या है? पशु के सींग पर जो छल्ला लगा हो, छल्ला होता है, उसकी संख्या देखकर आप पशु की उम्र को ज्ञात कर सकते हो, पता कर सकते हो पशु कितनी एज का है, उम्र कितनी है। तो कैसे ज्ञात करते हैं? उसका एक सूत्र है, सींग पर छल्लों की संख्या प्लस दो, ये आपका क्या है, इसका एक सूत्र है जो आपको ध्यान रख लेना है। जब आप पशु परिचर बन जाओगे, ये नौकरी लगने के बाद आपको ये चीजें काम आएगी, है ना, और पहले भी आएगी, वैसे एग्जाम में पूछी जाएगी।
अगला सवाल है कि जर्सी गाय के दूध में वसा और प्रोटीन का प्रतिशत क्रम से होता है। जर्सी गाय में साथियों ध्यान रख लेना, वसा और प्रोटीन होता है। वसा तो होती है 5.5 और प्रोटीन होती है 3.9%। तो बी उत्तर अपना क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। गाय के दूध में वसा कितने परसेंट होती है? गाय के दूध में वसा का परसेंट कितना होता है बताओ देखें। 1 से 3, 4 से 5, 7 से 10 या 8 से 11 परसेंट। तो गाय के दूध को पीना चाहिए भाई, ठीक रहता है। भैंस का दूध में वसा ज्यादा होती है, नहीं पीना चाहिए। तो गाय के दूध में 4 से 5 परसेंट वसा की मात्रा पाई जाती है। अगला है कि सांड की नाल में छल्ला पहनना चाहिए, पहनाना चाहिए। सांड होता है उसकी नाक में, कहां पर? उसकी नाक में छल्ला पहनाना चाहिए, पहनना चाहिए। कब पहनना चाहिए? 2 वर्ष के बाद की आयु पर। जब उसकी आयु 2 वर्ष हो जाती है तब उसकी नाक में छल्ला पहनाना चाहिए, तब तक नहीं चाहिए भाई। 2 साल की उम्र कम से कम होनी चाहिए। एक पशु प्रबंधक के क्या कार्य होते हैं? आप पशु प्रबंधक बनने जा रहे हो, आपके क्या क्या कार्य हैं? निर्णय लेने की क्षमता आप में होनी चाहिए, योजना बनाने की क्षमता, नियंत्रण करने की क्षमता या उपरोक्त सभी। तो ये सारी क्षमता आप, सारे कार्य आपके होते हैं। एक बकरी को लगभग कितनी जगह की आवश्यकता होती है? एक बकरी को रखने के लिए कितनी जगह की आवश्यकता पड़ती है भाई, जल्दी से बताओ। 0.9 से 1.0 वर्ग मीटर की, 1 से 1.5 वर्ग मीटर, 0.75 से 0.9 वर्ग मीटर, 1.5 से 1.75 वर्ग मीटर। साथियों बकरी को लगभग जगह चाहिए एक, एक मीटर तो होनी चाहिए, यानी 0.9 से 1 वर्ग मीटर की आवश्यकता बकरी को रहती है। अगला है कि पोषक तत्व में शामिल है। पोषक तत्व में क्या क्या शामिल है? कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, खनिज लवण और विटामिन, उपरोक्त सभी। कमेंट करो देखे जिसको भी उत्तर आ रहा है। तो पोषक तत्व में ये सारे शामिल है साथियों, कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन, खनिज, विटामिन। तो डी आंसर अपना क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। हरे चारे को प्राकृतिक रूप से परिरक्षित करना कहलाता है। साइलेज, राशन, चारा संग्रहण या इनमें से कोई नहीं। हरे चारे को प्राकृतिक रूप से परिरक्षित करना क्या कहलाता है? साइलेज कहलाता है। ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं क्लासों में और आपको याद भी हो गया होगा।
अगला है कि मुर्गियों खिलाने के लिए सबसे अच्छी खली कौन सी है? मुर्गियों को खिलाने के लिए सबसे अच्छी खली खल कौन सी होती है? सरसों की खेती, सरसों की खेली खली है ना, सरसों की, साल सीड की, नीम की खली या बिनोला की खली, कौन सी खल है जो मुर्गियों को खिलानी चाहिए, जो मुर्गियों की मुर्गियों के लिए अच्छी रहती है? है बिनोले की खल। कौन सी? बिनोले की खली। ये आती है मार्केट में भी, आपको देखा होगा आपने, शुद्ध बिनोले की खली। अगला देखो क्या है, टिम्पेनाइटिस यानी आफरा एक रोग है। आफरा जीवाणु जनित रोग है, विषाणु, फफूंद या आहार जनित रोग है। आफरा रोग क्या है साथियों? आफरा आ जाता है, पेट फूल जाता है ना, तो ये आहार खाने से होता है, आहार जनित एक रोग है, जो आहार हम खिलाते हैं उसकी वजह से आता है। गोलकृमि परजीवी के कारण पशु की आंत में होने वाला रोग कौन सा है? क्या सवाल है कि गोलकृमि परजीवी के कारण पशुओं की आंत में होने वाला रोग, पशुओं की जो आंत में जो रोग होता है साथियों, गोलकृमि परजीवी के कारण होता है, है ना। तो इस रोग का क्या नाम है? इस रोग का नाम हो जाएगा एस्केरियोसिस। जो साथी सी उत्तर दे रहे हैं उन सब का राइट है। ये अच्छा सवाल है, जनरल साइंस में भी कई बार पूछा जाता है एग्जाम में, है ना। नेक्स्ट है कि लंपी त्वचा रोग का कारक है। लंपी त्वचा रोग का कारक क्या है? जीवाणु, कवक, विषाणु या प्रोटोजोआ। लंपी त्वचा रोग का कारक होता है विषाणु, वायरस। क्या होता है साथियों? विषाणु या वायरस। नेक्स्ट है कि मेस्टाइटिस रोग पशु में किसके कारण आता है? जीवाणु, विषाणु, कवक या कृमि। मेस्टाइटिस रोग पशु में किसके कारण होता है? तो ये जीवाणु के कारण होता है। किसके कारण होता है भाई? जीवाणु के कारण होता है। नेक्स्ट है कि बरसीम चारे के लिए सबसे अच्छी मिसी फसल है। बरसीम चारे के लिए सबसे अच्छी मिश्रित फसल कौन सी है? सबसे अच्छी मिश्रित फसल, ये मिसी नहीं है, मिश्रित है, है ना, मिश्रण। सबसे अच्छी मिश्रित फसल कौन सी है? तो बरसीम और सरसों। कौन सी हो जाएगी? बरसीम और सरसों की फसल बरसीम चारे के लिए सबसे उपयुक्त है। अगला है कि वह आहार जिसमें पशु की समस्त आवश्यकताओं की पूर्ति करने तथा उसे स्वस्थ रखने के लिए सभी आवश्यक तत्व सुनिश्चित अनुपात उचित मात्रा में हो कहलाता है। निर्वाह आहार, संतुलित आहार, वर्धक आहार या हरा आहार।
वह आहार जिसमें पशुओं की समस्त आवश्यकताओं की पूर्ति उसे स्वस्थ रखने के लिए आवश्यक समुचित अनुपात उचित मात्रा में हो उसे संतुलित आहार बोलते हैं। उसे क्या बोलते हैं भाई? संतुलित आहार कहा जाता है। इसलिए पशु को हमेशा संतुलित आहार देना चाहिए। मशीन द्वारा दूध दोहने की विधि का लाभ क्या है? मशीन के द्वारा देखो आजकल दूध निकाला जाता है ना, मशीन का बहुत ज्यादा प्रयोग किया जाने लगा है दूध निकालने के लिए। पहला है कि स्वच्छ दूध, बिल्कुल साफ सुथरा दूध आपको मिल जाएगा, कम आदमियों की कम आवश्यकता पड़ेगी, अधिक दूध दोने वाले पशु में दूध आसानी से होगा। उपरोक्त सभी, ये तो देखो इसके फायदे हैं लेकिन नुकसान भी बहुत है ना। मशीन द्वारा दूध निकालते हैं जिससे स्वच्छ दूध आपको प्राप्त हो जाएगा, कम आदमियों की आवश्यकता होगी, श्रमिक ज्यादा नहीं चाहिए दूध निकालने के लिए या काम करने के लिए। अधिक दूध देने वाले पशु में दूध दोनों आसानी से हो जाता है, अधिक दूध जिस दो पशु देते हैं उनमें थोड़ी आसानी रहती है। तो उपरोक्त सभी। अगला सवाल है कि गाय के शुद्ध दूध का घनत्व कितना होता है? शुद्ध दूध का आपेक्षिक घनत्व कितना होता है गाय का? जीरो सॉरी एक पॉइंट जीरो दो आठ कितना होता है? एक पॉइंट जीरो दो आठ होता है। तो ये आज की क्लास में कुछ सवाल थे जो हमने बी पार्ट के कवर किए। आपका स्कोर कितना रहा है, कितने राइट हुए हैं, कमेंट करके जरूर बताएं। मिलते हैं साथियों अगली क्लास में। धन्यवाद। जय हिंद, राम राम सा।